आज की वीडियो ना कुछ लोगों के काफी पेसे बचाने वाली है आज नमें इन दो फॉन्स का रिवीव करने वाला हूँ जो काफी ज्यादा चर्चा में है वैसे इन दोनों फॉन्स का मैं अलग-अलग फॉन्स के साथ कंपेरिजन भी लेकर चुका हूँ जिन्हें आपने काफी पसंद भी किया और प्राइज वाईज अगर देखा जाए तो इन दोनों फॉन्स का कंपेरिजन नहीं बनदा सुबा बादाम खाने वाले लोगों ने तो अब तक शायद कमेंट में लिख भी दिया होगा कि भाई प्राइज का डिफरेंस तो देखो कंपेरिजन कर रहे हूँ सो आई नो प्राइज का काफी डिफरेंस है बट कोई तो रीजन है कि मैं ये कंपेरिजन बना रहा हूँ तो बस देखते रहो, इसी तरह फॉन्स के रिव्यूस, कमपेरिजन्स हम लोग बनाते रहेते हैं, ताकि आप लोग एक सही फॉन पर अपने पेसे लगा सको, विगो दाइनों के पेसे पेड़ पर नहीं होगते हैं, चलो बात करते हैं सबसे पहले देखो दोनों की प्राइस देखे लो, क्योंकि सबसे बड़ा कम पेरी जन्तों यहीं है, देखो ओपो F27 Pro Plus के दो वेरियन्स अभी यह दिखा रहा है, 8GB RAM 128GB स्टोरेज एंड 8GB RAM 256GB स्टोरेज, एट 128 की प्राइस की अगर बात करें तो यह है 2799, यहाँ पर अभी चाल कोई बेंकोफर नहीं है, फिलिपकार्ट एक्सिस बेंक कार है, जोकि लगबग सभी प्रोड़क्स पर होता है फिलिपकार्ट पर, पर यहीं अगर बात करें, मोट्रोला AG50 Fusion की, इसके भी देखो अलग अलग वेरियन्स है, 8GB 128, 12GB 256, 8GB 128 की में बात करूँ, 22,999 रुपी प्राइज, 23,000 में से 1 रुपा बचेगा, चोकलेट खा लेना, यहाँ पर देखो बेंकोफर्स भी दिये हैं, फिलाल यहाँ यहाँ पर देखो HDFC बेंक का क्रेडिट कार्ड अगर आपके पास है, तो बस बल्ले बल्ले, 2000 रुपे डारेट कम हो जाएंगे, वैसे यह बेंको पर देखो टाइम टो टाइम चेंज होते रहते हैं, अभी HDFC दिखा रहा है, हो सकता है, 10 दिन बाद, 15 दिन बाद, कोई और बेंक हो, और ओपो के अंदर भी कोई बेंक एड हो जाए, तो यह जब भी आप वीडियो देख रहे हो, चेक कर लेना, वैल अभी कि अगर बात करे देखो ओपो के अंदर कर्व डिस्प्ले मिलती है, लाइट वेट फोन है, पतला फोन है, प्लास्टिक फ्रेम है, और IP रेटिंग जबरदस्त है, IP69, जी हाँ, इंडिया का यह पहला फोन है, जो IP69 रेटिंग दे रहा है, और यह वाकई काभीले तारीफ है, देखो IP रेटि रोलर चल रहे हैं, गार चड़ रही है, वाटर जेट्स का यूज किया जा रहा है, जी हाँ, जिससे पानी काफी ज़्यादा प्रेशर से निकलता है, तो यह सब देखने के बाद मन करता है, कि भाई काफी डूरेबल फोन है, ले लो, और यहीं कोड़े में देखो इनों ने गिरा कर दिखाते हैं, जिसमें बहुत ही कम चांसिस होते हैं, फोन टूटने के जिहां, यह रियालिटी है, असल टेस्ट होता है रोड के उपर किसी AC सर्फेस पर जहां छोड़े चोटे पत्थर निकले होते हैं, और AC में फोन का बचना काफी मुश्किल होता है, और इन ना कंपनी का एडवर्टाइजमिंट कर रही है, वो थोड़ा ज्यादा ही है, इसलिए भाई में तो बिलांस के उपर ज्यादा ट्रस्ट नहीं करता, वेल मोटरोला एज 50 फूजन की बात करें, तो ये भी देखो अच्छा एक लाइट वेट फोन है, पतला फोन है, दोनों क आसा ध्यान रखना, वेल से तो मुझे पता है कि डिजाइन की ना तुम कबल लगा के एसी देसी करने वाले हो, वेल देखो डिजाइन आईपी रेटिंग मोटरोला ने भी काफी शांदार दी है, हाला कि यहाँ पर ओपो ने थो एक्स्रा ओडिनरी काम किया है, बट मोटरो यहाँ हो सकता था, हाला कि यहाँ पर देखो कलर्स वगेरा काफी अच्छे आ रहे हैं, यूटूब पर 4K में HDR कंटेंट देख सकते हो, जी हाँ, मोटरोला कि अगर बात करें, तो MLA डिस्पले यहाँ पर भी है, 144 हर्जी की रिफ्रेश रेट है, रिफ्रेश रेट काफी ज रहता, तो यह टीज मुझे थोड़ी सी अच्छी नहीं लगी, दोने ही फोन्स वे Android 14 के साथ आते हैं, कलरोई से काफी अच्छा UI है, दोनों ही फोन्स में आपको अपडेट्स मिल जाएंगे, और ओपो में ना कुछ पिर इंस्टॉल्ड एप्स भी रहेंगे, और कुछ रि परफोर्मेंस मिला है, मोटरोला में, जी हा, मोटरोला में मिलती है, 7SDN 2 चिपसेट, 4 निनो मिटर की चिपसेट है, छोटी चिपसेट है, हाला कि इसके किलोग स्पीड भी कोई ज्यादा नहीं है, अउनली 2.4 गीगार्ट्स, बट इस्टिल ये एक अच्छी चिपसेट है, हाला कि इसका भी अंतुत स्कूर अगरम दे के 5 लाख पिलस ही आता है, यूए फेस 2.2 स्टोरेज टाइप, बट इसमें जब गेमिंग की गई तो ओपो के कमपिरिजन में ज्यादा अच्छा परफोर्मेंस है, फ्रेम ड्रोप से ना के बराबर हुए है, 60 FPS पर दोनों ही फो 1000 रुपीज में OIS नहीं है, जबकि आज गलना 15,000, 16,000 के फोंस भी OIS दे रहे हैं, OIS काफी ज्यादा stability प्रोवाइड कर वाता है, बट यहां पर मिसिंग है, यहां पर नहीं है को optimization से काम चलाने की कोशिश की गई है, फोटो को थोड़ा ब्रैट करने की कोशिश की गई है, यहां daylight में अगर हम samples देखें, तो काफी average से samples आ रहे हैं, और low light में कुछ इस तरह का result है, एंड portrait यह काफी अच्छे ले रहा है, बट जब बात आती है, वीडियो गिराफिकी 4K 30fps यह maximum support करता है, एंड 4K 30fps पर काफी shaky videos बना रहा है, I don't like it, यहीं अगर हम बात करें motorola की, so motor से saturated color से निकाल रहा है, जो कि दो कुछ लोगों को शायद लगे किया, थोड़ा ज्यादा ही saturation है, बट overall अगर में जब इसे comparison में देख रहा हूं, मुझे motorola के color से ज्यादा अच्छे लग रहे हैं, एक नजर में definitely motorola के color से अच्छे लगेंगे, और बाकि यह आपके उपड़ अंडर डिस्प्ले फिंगर्प्रिंट, एंडर फाइट अच्छे बड़ी बेटरी, 67 वोट की fast charging के साथ, with reverse wired charging, हाला कि कितने वाट की है, ये कंपणी ने clear नहीं किया, बट reverse wired charging के support करता है, लेकिन गहां पर एक चीज़ थोड़ी सी आतरंगी लगेगी, 80 वोट का charger ये देते अपर भी काफी ठीक मिला है, 6-7 गंटे का screen on time ये भी निकाल रहा है, तो बेटरी वेक अप दोनों का लग भरक सिमिलर, इसके लावा एक ओर डिफ्रेंस है, 5G बेंट से जहाँ ओपो ने दिये हैं, उनमें से भी दो कम है, बट मोटरोला ने कट्टा भरके 5G बेंट से दिय अगर यहाँ पर durability के साथ सिर्फ camera भी अच्छा दे देते, OIS वगिरा लगा देते, थोड़ा सा optimization बढ़िया कर देते, तो वो भी enough हो दा, पर यहाँ पर इसा कुछ नहीं किया गया, पर यहीं अगर हम Motorola को देखें, तो 4-5,000 रुपे कम देने के बाद भी एक काफी अच्छा फोन है यह, camera based है, design and durability भी ठीक है, OPPO से comparison में तो हाँ ठीक है, OPPO को बीट नहीं कर सकता, बट overall अगर देखा जाए, तो काफी अच्छा डिजाइन है यहाँ पर, IP68 rating है, इसके लावर डिस्प्ले भी ठीक ठाक मिल जाती है, performance थोड़ा सा बेटर है, camera काफी अच्छा मिल जा चाहिए, तब आप OPPO की तरफ जरूर देखो, बट यहाँ पर brand के लिए मैं एक message दोंगा, कि यहाँ और चीज़ों पर भी काम करना चाहिए था, या फिर फोन की price थोड़ी कम होनी चाहिए, तो यह मेरा एक ठोड़ा सा suggestion है, जो कि मुझे पता है कि कोई भी serious नहीं लेगा, मेरा आपको ये वीडियो केसी लगी, I hope आपके इससे कुछ help होगी, कोई doubt हो, कोई question हो, तो comment करो, चलो आज के लिए तना ही मिलता है वीडियो में, तब तक के लिए goodbye, जेहिन.